Sports flashes में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैं हूं आकाश, मेरे साथ हैं अंकुश और ये है मैच प्रीव्यू। जी हां, मैच नंबर 12 चेन्नई सुपर किंग्स बनाम राजस्थान रॉयल्स। जी हां, मुकाबला ये जो खेला जाने वाला है, ये मुकाबला खेला जाएगा, बात करें तो वानखेड़े स्टेडियम में। तो डेफिनेटली एक अच्छा, अगर मैं बात करूं यहां पर मुकाबला हमें देखने को मिलेगा आज इस मैदान पर। अगर बात करें कल की, तो क्या मुकाबला देखने को मिला था हमें, दिल्ली चार्जर्स, दिल्ली कैपिटल्स और उनके अपोजिट थी पंजाब किंग्स की वो टीम। पहले बल्लेबाजी करने के लिए उतरी थी। अगर बात करूं मैं पंजाब की टीम, करीब 190 के अराउंड वहां पर उन्होंने टोटल बनाया था। जिस तरीके से रोलिंग शुरुआत दी थी वहां पर मयंक अग्रवाल ने, लग रहा था कि भाई वहां पर टीम जीत सकती है मुकाबला, लेकिन उसके बाद पूरी ताश के पत्तों की तरह टीम ढह गई। ना क्रिस गेल चले, ना निकोलस पूरन चले, ना कोई और बल्लेबाज चला। दीपक हुडा ने थोड़ी सी वहां पे कोशिश जरूर करी कि पारी को संभाल सके, लेकिन हाँ अंत में आ, उनका बल्ला भी जो है वो इतना ज्यादा रन नहीं निकाल पाया। वहीं पर बात करें तो एक बार फिर से अमेजिंग पारी हमें देखने को मिली गब्बर के बल्ले से, 92 रनों की वो धाड़ मारने वाली एक पारी जिसे कहते हैं, और एक बहुत अच्छी शुरुआत मिली थी। आ, अगर बात करें पृथ्वी शॉ की, कप्तान जो है, अगर बात करें अंकुश नहीं चल पाए ऋषभ पंत, लेकिन तब तक काम हो चुका था और आखिरी का काम मार्कस स्टोइनिस कर गए।
देखिए कल के दिन के अगर पहले मैच की बात करें, वहां पर देखिए आप विराट कोहली का बल्ला तो बोला नहीं, टॉस जीते पहले बल्लेबाजी करने का फैसला तो लिया, लेकिन ओपनिंग करने आए जल्दी निकल लिए, दूसरी ओवर में आउट हो गए।
जी बिल्कुल नहीं,
लेकिन उसके बाद मैक्सवेल और फिर एबी डिविलियर्स की जो वहां पे क्या क्रांति मचा दी वहां पे अपने ग्राउंड में, वो ऐसे ऐसे आपने जो शॉट लगाए जो आपके लिए तरसते हैं ऐसे शॉट देखने के लिए।
बिल्कुल। <laughs>
तो कल हमारे जितने भी क्रिकेट प्रेमी, क्रिकेट फैंस हैं दुनिया भर के, वो बहुत खुश रहे। अच्छा, वहाँ पे बेंगलोर जीती और यहाँ पे जब पंत ने टॉस जीत कर पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया तो ऐसा लगा यार लगातार देखो दो कप्तानों ने, पहले रोहित शर्मा ने किया वहाँ पे बल्लेबाजी की थी उससे पिछले दिन, तो कल की बात करें तो रोहित यहाँ पे माफ कीजिएगा विराट कोहली ने बल्लेबाजी की और यहाँ पे ऋषभ पंत ने पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया।
जी बिल्कुल, विराट कोहली
लेकिन अब एक सौ पचानवे रन जब आपने बनाए पंजाब वालों ने, ऋषभ पंत का फैसला कहीं ना कहीं ऐसा लगा कि ये डावाडोल हो गया, क्या कैसा सही फैसला था या इनको पहले बल्लेबाजी करनी चाहिए थी रोहित की तरह या विराट की तरह, लेकिन नहीं, यहाँ पर साबित किया उन्होंने ये फैसला बिल्कुल सही, क्योंकि वहां पर अभी गेंदें बची, डेढ़ ओवर बचे हुए थे और मैच खत्म।
जी बिल्कुल। तो वहां पर डेफिनेटली धवन ने जिस तरीके की धमाकेदार बल्लेबाजी करी वो देखने लायक थी। और इसी मैदान में यानी कि वानखेड़े स्टेडियम में जहां आज मुकाबला हो रहा है, लास्ट नाइट का मुकाबला भी इसी मैदान पे हुआ था, तो यहां पे नजर जरूर रख रहे होंगे। अगर मैं बात करूं चेन्नई सुपर किंग्स के कप्तान एम एस धोनी और वहीं बात करें राजस्थान के कप्तान संजू सैमसन की, तो चलिए शुरुआत करते हैं। शुरुआत यहां पर करना चाहेंगे हेड टू हेड के साथ। तो हेड टू हेड में जो दो, दोनों टीमें हैं काफी एक दूसरे के कॉन्ट्रास्टिंग है। अगर बात करें 24 मुकाबले उन्होंने खेले हैं, 10 मुकाबले यहां पर राजस्थान की झोली में आए हैं, तो वहीं 14 मुकाबले सीएसके की झोली में आए हैं।
कमाल का देखिए यहाँ पे झोली झोली की बात करें तो अब यहाँ पे देखने हैं कि कल की तरह ये आज का मुकाबला क्या ये बैटिंग पैराडाइज जैसे आप बोलते हैं कि यहाँ पे क्या होगा या गेंदबाजी का मामला रहेगा यहाँ पर। अब चेन्नई जो है, चेन्नई भी क्या है कि रैना जो वहाँ पे पिछले मैच में देखो छोटा गेंद डाला उनको और छोटे गेंद पे भी वो पीछे फाइन लेग की दिशा पे आउट हो गए। तो कहीं ना कहीं गेंदबाज रैना का तो समझ चुके हैं कि यहाँ पे अभी भी वही ना कहीं ना कहीं वही के वही है जो मात खाते हैं जिस जगह पर, ठीक है।
बिल्कुल
<laughs> और धोनी धोनी आपको पता है कि काफ़ी समय से खेल नहीं रहे हैं, लेकिन फिट नजर आ रहे हैं। बल्ले से उनके भी रन क्या है कि इंतजार में ही है फैंस की कब उनके बल्ले से रन छूटेंगे। लेकिन हाँ, जडेजा काफ़ी अच्छी फील्डिंग कर रहे हैं, ये माननी पड़ेगी बात।
बिल्कुल।
गेंदबाजी उनकी काफ़ी रही, कसी हुई रही है इस पूरे टूर्नामेंट में। कहीं ना कहीं बैटिंग में लेकर उनको थोड़ा सा अपना वर्कआउट करना। वहीं अगर राजस्थान की बात करें, यहाँ पर बल्लेबाजों को लेकर उनको भी वर्कआउट करना है, क्योंकि उनके भी गेंदबाज तो अच्छा परफॉर्म कर ही रहे हैं। बल्लेबाजी में कहीं ना कहीं आपके अपर ऑर्डर और मिडिल ऑर्डर वो कहीं ना कहीं फ्लॉप हो रहे हैं।
जी बिल्कुल। चलिए अगर average head to head score की यहां पर बात करें तो चेन्नई सुपर किंग्स की अगर मैं वहां पे बात करूं तो 163 का वहां पे जो है उसको एवरेज स्कोर है राजस्थान के खिलाफ। वहीं राजस्थान की अगर बात करी जाए तो 156 का एक एवरेज स्कोर है। लेकिन हमने देखा कल के मुकाबले में एक अच्छी स्टार्ट मिली थी वहां पे अगर बात करें पंजाब किंग्स को, लेकिन उसको बुनाने में थोड़ा सा नाकामयाब रहे, नहीं तो दो सौ के पार वो रन आराम से जा सकते थे। तो यहां पर अगर बात करें इस पिच की वानखेड़े में डेफिनेटली आप एक हाई स्कोरिंग मैच फिर से एक्सपेक्ट कर सकते हैं आज।
एग्जैक्टली, आपने सही बात कही। देखिए कल क्रिस गेल की बात करें, वहाँ पे क्रिस गेल जो मिडिल ऑर्डर में बहुत बड़ा नाम है, मिडिल ऑर्डर का वन डाउन ही आया बैटिंग करने के लिए और वहाँ पर आपसे कुछ ज़्यादा हुआ नहीं था, लेकिन सौ रन की शतकीय जो साझेदारी थी ओपनिंग पार्टनरशिप की अब बात करें, वहाँ मयंक अग्रवाल और के राहुल कमाल का अपना काम पूरा करके।
जी बिल्कुल,
लेकिन के राहुल को कहीं ना कहीं जब मैच हारने के बाद मलाल हो रहा होगा कि मैंने पहले मैच में पचास में इक्यानवे किए थे, यहाँ पे मैंने पचास के में साठ इक्यासठ ही किए हैं, तो यहाँ पे तीस चालीस रन अगर और बन जाते हैं ना उनके बल्ले से तो बन जाती है बात।
जी बिल्कुल,
लेकिन वही है कि मिडिल ऑर्डर का यहाँ पे कहीं ना कहीं कमाल रहने वाला है। मिडिल ऑर्डर आपको स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा हर टीम को अगर आपको बड़ा स्कोर लेके जाना है तो।
जी बढ़िया। अब चलिए बात करते हैं कि कौन से खिलाड़ी यहां पर सबसे ज्यादा विकेट लेते हैं। तो विकेट के मामले में अगर बात करें चेन्नई सुपर किंग्स के तो यहां पर आपको दो नाम दिखेंगे। यहां पर है ड्वेन ब्रावो और हैं रविंद्र जडेजा। दोनों ही जो खिलाड़ी हैं, अगर बात करें राजस्थान की टीम के पंद्रह पंद्रह विकेट जो चटका चुके हैं, तो इनसे थोड़ा बच के रहना पड़ेगा।
थोड़ा ब्रावो ढल गए ऐसा लगता है मुझे, या मेरी नज़र कमज़ोर हो गई है। और जडेजा की बात करें, वो और जवान होते जा रहे हैं, जैसे जैसे उनका फिगर एज का बढ़ता जा रहा है उनकी जवानी जवान होती जा रही है। एक ग्राउंड में हकीकत है, देखिए ग्राउंड में जो जैसा दिख रहा होता है वो वैसा आप उसको समझ पाते हैं। जो मैं समझ पाता हूँ, ब्रावो स्लोअर वंस अच्छा मारते हैं, डेप्थ ओवर्स में आके करते हैं, क्योंकि उनको कैप्टन ओवर ही पंद्रह ओवर के बाद देते हैं।
जी बिल्कुल,
और यहाँ पर देखते हैं कि ब्रावो अपने पुराने जितने भी उनके सीजन रहे हैं कमाल के रहे थे, इस सीजन में क्या वो कमाल करके दिखाएंगे। रही जडेजा की बात, जडेजा कमाल में है जी। जडेजा जी बिल्कुल उनके पास गेंद की मोहब्बत पूरी रहती है, बॉल उनके पास ही जाती है और जब बॉल करने आते हैं तो फटाफट चुटकियों में ओवर खत्म कर देते हैं। हाँ, स्पिन की बात करें तो स्पिन जडेजा या इस विकेट पे जडेजा कामयाब रहेंगे रहेंगे अगर उनके हाथ में गेंद आता है, रन खाने वाले नहीं है वो।
जी बिल्कुल। चलिए अब यहां पर बात कर लेते हैं राजस्थान की। तो राजस्थान की तरफ से सबसे ज्यादा रन जिस बल्लेबाज ने बनाए हैं वो है जॉस बटलर। 126 रन जो है उन्होंने, अगर बात करूं मैं तो चेन्नई के खिलाफ वहां पर लगाए हैं। और अगर गेंदबाजों की यहां पर अगर हम बात करें तो वहां पर है आपके पास श्रेयस गोपाल। जी हां, श्रेयस गोपाल ने यहां पर अगर बात करें तो केवल आठ ही विकेट जो है वो चटकाई है। अगर मैं बात करूं सीएसके की, तो डेफिनेटली बहुत ज्यादा कॉन्ट्रास्टिंग है। जहां एक तरफ गेंदबाजी में भी कॉन्ट्रास्ट है तो वहां रन बनाने में भी बहुत ज्यादा कॉन्ट्रास्ट है। तो यहां पर डेफिनेटली देखना होगा किस तरीके से इस डिपार्टमेंट में कोप अप कर सकती है राजस्थान।
राजस्थान को देखिए डिपार्टमेंट एक सबसे ज़्यादा सॉलिड करना है वो है बटलर, जो कि अच्छी बैटिंग कर रहे हैं। आगे मुझे ऐसा लगता है कि बटलर एक बहुत बड़े प्लेयर हैं। बटलर के बल्ले से बहुत से रन अभी बचे हुए हैं आईपीएल सीजन में, जो वो उनके फैंस और विशेष रूप से जब वो राजस्थान के लिए खेलते हैं तो पूरा राजस्थान उनको सपोर्ट करता है। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं उनको अपने फैंस की वो उम्मीदों पर खरे उतरना है, सबसे बड़ी बात।
चलिए अब यहां पर बात कर लेते हैं टॉप कुछ खिलाड़ियों पे जिनके ऊपर आपकी नजर रहनी चाहिए आज के इस मुकाबले में। शुरुआत करेंगे राजस्थान रॉयल्स के साथ और यहां पे नाम सबसे पहले आता है कप्तान संजू सैमसन। दो मुकाबले अगर ओवरऑल रनों की बात करें तो 123 रन उन्होंने बनाए हैं और अगर स्ट्राइक रेट की उनकी वहां पर अगर मैं बात करूं तो 186 से ऊपर का उनका स्ट्राइक रेट है। ओवरऑल अगर आईपीएल करियर की हम यहां पर बात करें तो 109 मुकाबले वो खेल चुके हैं अब तक आईपीएल में और 2700 से ज्यादा रन उनके पास हैं और अगर उनका स्ट्राइक रेट देखें तो 135 से ऊपर उनका स्ट्राइक रेट है और हाईएस्ट ओवरऑल अगर उनके रनों की यहां पर हम बात करें तो 119 not out जो उन्होंने कुछ ही दिनों पहले यहां पर लगाई है।
और कमाल की बात है कि कीपर भी बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छा कैच उन्होंने पकड़ा था, मुझे याद है गब्बर को जो आउट किया था उनादकट ने गेंद डाला था, गब्बर ने बैट के जो पीछे की तरफ मारना चाहा, बैट से लगा, लेकिन उन्होंने उड़ते हुए मतलब क्या बन की चिड़िया बन के बन बन डोलू ने चिड़िया बन गए थे हवा में बिल्कुल।
बिल्कुल।
मतलब एक जो एक प्योर कीपर होता है ना, तो वो भी ऐसा कि कैच नहीं पकड़ पाता, लेकिन संजू सैमसन वहाँ बैटिंग भी कर रहे हैं, कैप्टन भी हैं, कप्तानी भी कर रहे हैं और कीपिंग तो माशाल्लाह शानदार कर ही रहे हैं। तो संजू सैमसन का कोई इस बार मतलब ऐसा लग रहा है कि अलग ही किरदार नजर आने वाला है। हालांकि पिछले मैच में इतना अच्छा नहीं खेल पाए थे, डर है कि एक सीजन का ऐसा भी था कि पहले दो मैचेस में उन्होंने 85, 74 किए, लेकिन उसके बाद 12 मैचेस में 7 बार सिंगल डिजिट पे आउट हुए।
जी बिल्कुल।
लेकिन इस बार ऐसा ना हो, उस सीजन की गलतियों से कहीं ना कहीं आप सुधार जरूर लेके आएंगे इस सीजन में भी।
जी बिल्कुल। अगर अगले आ, किसी खिलाड़ी की बात करें राजस्थान रॉयल्स की तो यहां पर हम पहले भी बात कर चुके हैं जॉस बटलर वैसे ही राजस्थान, अब माफ कीजिएगा चेन्नई के खिलाफ ज्यादा रन लगा चुके हैं, तो यहां पे इनके ऊपर नजर रहने वाली है। अभी तक उनका बल्ला शांत रहा है, जिस तरीके से अंकुश बोल चुके हैं कि भाई अभी तक जो है रन नहीं निकले उनके बल्ले से। दो मुकाबले उन्होंने खेले, सत्ताईस रन जो है उनके बल्ले से अभी तक सिर्फ निकले। स्ट्राइक रेट उनका एक सौ पैंतीस का रहा है। वहीं अगर ओवरऑल आईपीएल की बात उनकी मैं करूं तो वहां पर अगर बात करें तो उन्होंने साठ मुकाबले खेले हैं और रन जो है उनके बल्ले से सत्रह सौ से ज्यादा रन उनके बल्ले से वहां पर निकले हैं और एक सौ उनतालीस से ज्यादा का उनका स्ट्राइक रेट है। हाईएस्ट स्कोर की अगर यहां पे मैं जॉस बटलर की बात करूं तो वहां पर उनका 95 not out है ओवरऑल आईपीएल करियर में। तो डेफिनेटली ये एक ऐसे बल्लेबाज है जिस दिन उनका दिन होगा तो वो बल्ले से ऐसे ऐसे लंबे लंबे चौके छक्के लगाएंगे ना कि सामने वाले ऑपोजिशन का प्रॉब्लम हो सकती है।
खुद बटलर भी इस चीज़ से हैरान है कि आईपीएल में कौन सी चीज़ है जो उनको रोक रही है, और अच्छे दिखते हैं देखिए खेलते हुए। आप अगर इस देश के हैं, आपके साथ भी खेल रहे होंगे, तो कई बार ऐसा लगता है कि ये बटलर आज खेल के जाए, इनकी बैटिंग देखने का मजा आ रहा है।
जी।
तो यहाँ पर भी इस सीजन में भी उनके फैंस बहुत हैं जो चाहते हैं कि बटलर का बल्ला बोले, और एक बार आपका बल्ला चलेगा ना तो ये तो हकीकत है, वास्तविकता है कि आपका बल्ला कभी रुकेगा नहीं, बटलर जैसी क्लास अगर आपके पास है तो।
जी बिल्कुल। चलिए अब यहां पर अगर बात करें एक और खिलाड़ी की तो यहां पर है किलर मिलर यानी कि डेविड मिलर। जी हाँ, डेविड मिलर अभी जो है एक ही मुकाबला खेला है, जो है पिछले से पिछले मुकाबले में उनको बैठाया गया था, लेकिन यहां पर लेकर आया गया है वापस। और अगर एक ही मुकाबले में आते उन्होंने क्या पारी खेली, 62 रनों की उन्होंने पारी खेली है। और बात करें तो 144 से ऊपर का उनका स्ट्राइक रेट है। ओवरऑल आईपीएल करियर की अगर मैं बात करूं तो उन्होंने 81 रन लगाए हैं और अगर उनके टोटल रन्स की यहां पर हम बात करें तो 1900 से ज्यादा रन है। स्ट्राइक रेट उनका 135 से ऊपर का स्ट्राइक रेट है और हाईएस्ट स्कोर हाईएस्ट स्कोर है उनका 101 not out.
कमाल की पारी खेली थी पिछले मैच में, देखिए मैच इन्होंने ही आसान कर दिया था, लेकिन नीचे आके क्रिस मॉरिस सवा सोलह करोड़ की जो उन्होंने पहचान अपनी बताई कि मैं ऐसे नहीं हूँ सवा सोलह करोड़ का, यहाँ पे मेरी वर्थ देखिए आप, लेकिन मैच को बना दिया था वहाँ पे किलर मिलर ने वहाँ पे मैच को बना दिया था।
जी बिल्कुल।
काफी अच्छे शॉट लगाए थे उन्होंने, और जिस गेंद पे आउट होते उस पर भी बड़ी हिट ही लगाना चाह रहे थे, अर्धशतक पूरा करके गए थे, बढ़िया खेल के गए थे, तो यहाँ पे नजरें इनके ऊपर टिकी रहेंगी।
जी बिल्कुल, बात करी थी क्रिस मॉरिस की तो यहां पर बात करना चाहेंगे क्रिस मॉरिस की, लेकिन बतौर गेंदबाज। जी हाँ, देखिए उनको सवा सौ करोड़, सोलह करोड़ से ज्यादा की अमाउंट पे वहां पे खरीदा जरूर है राजस्थान रॉयल्स ने, और पिछले मुकाबले में अपनी पहली इंस्टॉलमेंट उन्होंने वहां पे डाल दी है कि मैच जिता दिया उन्होंने, और वो भी छक्के लगाए, किसको, किगासो रबाडा को भी छक्के लगाए, और उसके बाद अगले ओवर में दो छक्के लगाकर टीम को जीत भी वहां पर दिलवा दी थी। लेकिन हाँ, ये एक ऐसा गेंदबाज है जिसके आप आ, जो है अगर फंसा दिया आपको तो वो फंसा ही देंगे। दो मुकाबले के लिए तीन विकेट चटकाई है। इकोनॉमी जो है इनका थोड़ा सा ऊपर जाता है, नौ दशमलव सात एक का एक इकोनॉमी है अभी आईपीएल 2021 में। अगर ओवरऑल करियर की उनकी बात करें हम तो 72 मुकाबले उन्होंने खेले हैं, और विकेट की बात करें तो 83 मुकाबले, 83 विकेट्स उन्होंने चटकाई हैं, और इकोनॉमी 7.86 की इनकी इकोनॉमी है। तो बहुत ही किफायती गेंदबाज ओवरऑल है क्रिस मॉरिस।
और कमाल की बात है कि जब आपका इतना रेट लगा हो सवा सोलह करोड़, तो आप अलग ही नजर आते हैं, आपके अंदर एक अलग ही आत्मविश्वास जागता है, आप अपने आप ही क्रिकेट के अंदर, ग्राउंड के अंदर अपने आप को किसी भगवान से कम समझते नहीं है।
बिल्कुल।
हालांकि है तो आप इंसान ही, लेकिन उसका कहीं ना कहीं आपके खेल में भी कहीं ना कहीं जो रंग दिखता है ना, वो दिख रहा है इस बार।
बिल्कुल।
रबाडा जैसे गेंदबाज को स्लो ओवर्स में लगातार दो छक्के मारना, मैच ऐसा निकाल देना, वो क्रिस मॉरिस ने करके दिखा दिया।
जी बिल्कुल। चलिए अब बात करते हैं एक और गेंदबाज की, उभरता हुआ सितारा है ये। अगर बात करें भारतीय क्रिकेट टीम का, जयदेव उनादकट है इसका नाम। जी हाँ, भारत के लिए भी खेल चुके हैं और राजस्थान के लिए तो पता नहीं कब से खेलते आ रहे हैं। अगर बात करें इस आईपीएल 2021 में उनादकट ने एक मुकाबला खेला है, तीन विकेटें उन्होंने वहां पे चटकाई हैं, और इकोनॉमी रेट तो माशाअल्लाह तीन दशमलव सात पांच का इकोनॉमी, ये एक पेसर का इकोनॉमी है, किसी आ, एक सीमर का ये इकोनॉमी रेट है, किसी स्पिनर का इकोनॉमी रेट नहीं है। आईपीएल स्टैट्स की अगर इनकी बात करें, 81 मुकाबले, 84 आ, इन्होंने विकेटें चटकाई हैं और आठ दशमलव सात पांच का इनका इकोनॉमी रेट है। तो डेफिनेटली एक बहुत अच्छा एसेट है राजस्थान की टीम के लिए।
विशेष रूप से इस सीजन में देखिए, जो आप इकोनॉमी देखेंगे ना, वो इनके ओवरऑल आईपीएल करियर पे कहीं ना कहीं इफेक्ट मारेगा मारेगा।
बिल्कुल।
जिस तरह से ये गेंदबाजी कर रहे हैं, आपका ओवरऑल इकोनॉमी कहीं ना कहीं इंप्रूव करेगा और पता लग जाता है आपका कि ये समय चल रहा है, इनका समय का चक्का जो है बिल्कुल बढ़िया है, इनके सही दिशा में जा रहा है और इस बार अपना नाम कहीं ना कहीं अच्छे गेंदबाजों की सूची में पक्का लेके आएंगे, क्योंकि अब तक जो मैच खेले उसमें तो आपका नाम लिया जा ही रहा है। यहाँ पे भी आप हिट है, हम आपके बारे में बात कर ही रहे हैं कि थ्री पॉइंट कितने की इकॉनमी बताइए आपने इस आईपीएल 3.75 का इकॉनमी रेट है, तो आपका ओवरऑल आईपीएल में देखना है पूरा आईपीएल खेलने के बाद कैसे उसका परिणाम आपको वहां भी दिखेगा।
3.75। जी बिल्कुल। चलिए अब बात कर लेते हैं चेन्नई सुपर किंग्स के कुछ खिलाड़ियों के बारे में जिनके ऊपर आपकी नजर रहनी चाहिए। सबसे ऊपर नाम आता है फैफ डुप्लेसी का। जी हाँ, साउथ अफ्रीका से पूर्व क्रिकेटर हैं ये, अब भारत में आईपीएल खेल रहे हैं। अगर बात करें फैफ की तो दो मुकाबले इन्होंने खेले हैं, थर्टी सिक्स रन इन्होंने बनाए हैं, स्ट्राइक रेट इनका सौ का रहा है। अगर ओवरऑल आईपीएल करियर की यहां पे बात करी जाए, छियासी मुकाबले, तेईस सौ से ज्यादा रन इन्होंने बनाए हैं और one twenty eight point six seven का इनका कुछ स्ट्राइक रेट है। हाईएस्ट इनका छियानवे रहा है। तो ये ऐसे बल्लेबाज है कि ऊपर आते हैं और लंबी पारी खेलकर जा सकते हैं।
फैफ डुप्लेसी देखिए साउथ अफ्रीका के फेवरेट प्लेयर्स में से एक प्लेयर हैं, जब भी वहां से भी खेल रहे होते हैं तो आप हमेशा देखते हैं कि आज क्या करेंगे ये, और जब यहाँ पे आपको लगातार ये खेलते दिखाई दे रहे हैं और इनके बल्ले से रन नहीं निकल रहे हैं तो कहीं ना कहीं आपको निराशा जरूर रहती है। और खुद फैफ डुप्लेसी को भी इस चीज़ से सवाल अपने आप से करना है कि क्यों, कहाँ कहाँ पे वो फंस रहा है, यानी कहाँ पे क्या कमी रह रही है कि आप लगातार नहीं खेल पा रहे हैं।
बिल्कुल।
तो सारे क्रिकेट फैंस को चेन्नई को उनसे बहुत उम्मीदें हैं, तो यहाँ पे चेन्नई के लिए सबसे स्ट्रॉन्ग कंटेंडर मेरे ख्याल से अगर एक दो प्लेयर की बात करें, वहाँ पे एक तो खुद धोनी है जहाँ पे उनको चलना बहुत जरूरी है, और एक मिडिल ऑर्डर ये जो फैफ डुप्लेसी है जो ओपनिंग भी करते हैं, कभी कभी एक दो नंबर भी बैटिंग कर सकते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
पांचवें नंबर तक इनको आप कहीं भी लेके आएंगे ना तो यहाँ पे जब ये चलते हैं तो अच्छा चलेंगे, लेकिन कब चलेंगे ये सबसे बड़ा सवाल है। उम्मीद है कि आप जल्दी अपनी फॉर्म लेके आइए और हमें चेन्नई के लिए एक बड़ा रोल निभाते दिखाई दिखाई दीजिए।
जी बिल्कुल। और एक बड़ा रोल की अगर हम बात करें तो पिछले मुकाबले में बहुत बड़ा रोल इन्होंने प्ले किया था। नाम है इनका मोइन अली। गेंदबाजी भी करते हैं, बल्लेबाजी भी करते हैं, लेकिन अमूमन यहां पर हम इनकी बल्लेबाजी के बारे में बात करने वाले हैं। दो मुकाबले 82 रन, स्ट्राइक रेट अगर मोइन अली का वहां पर बताऊं तो 149.09 का उनका स्ट्राइक रेट है। ओवरऑल आईपीएल करियर की अगर बात करें तो अभी सिर्फ 21 मुकाबले उन्होंने खेले हैं और 391 रन उन्होंने लगाए हैं। अगर बात करें हाईएस्ट स्कोर की, 66 उनका हाईएस्ट स्कोर है और स्ट्राइक रेट 156.40 का उनका वहां पर स्ट्राइक रेट है। तो यहां पर ये एक ऐसे बल्लेबाज है, पिछले मुकाबले बहुत अच्छी बल्लेबाजी करी और इनके ऊपर काउंट जरूर करेंगे। अगर मैं बात करूं कप्तान महेंद्र सिंह धोनी के आगे आने वाले मुकाबलों में भी वो अच्छी पारी खेले। और देखिए धोनी का सबसे अच्छा कहना है कि वो पांच छह मैचेस अपने जो खेलते हैं ना, वो स्क्वाड में कोई ज्यादा बदलाव करते नहीं है। हमने देखा पिछले मुकाबले में कोई बदलाव नहीं था, अमूमन लग रहा है कि आज के इस मुकाबले में भी कोई बदलाव नहीं करने वाले हैं धोनी, तो मोइन अली को जरूर जगह मिलेगी Playing 11 में और मेरे ख्याल से आज भी एक्सपेक्टेड होगा कि कुछ अच्छे रन बनाकर जाएंगे।
और क्यों नहीं, क्योंकि बैटिंग भी अच्छी करते हैं और बॉलिंग भी अच्छी करते हैं। आप जब गेंदबाजी करते हैं तब आप विकेट भी लेते हैं, रन भी रोकते हैं, फील्डिंग भी आप अच्छी करते हैं, और यही आप बैटिंग करने जाते हैं तो आपके पास अच्छे शॉट्स हैं, आप प्योर बैट्समैन की तरह बैटिंग करते हैं वहाँ पे। ये नहीं कि आपने आड़े टेढ़े बिल्कुल ही मार दिए लठायत, <laughs> लेकिन वहाँ पर आप अच्छी बैटिंग करते दिखाई देते हैं, तो आपका एक बहुत बड़ा रोल है और आपको देखना चाहते हैं, दर्शक देखना चाहते हैं।
बिल्कुल
आप मोस्ट फाइव जो अच्छे अच्छे खिलाड़ी होते हैं उसमें आपका नाम इसलिए शुमार किया जाता है यहाँ पर sports flashes पर कि आप चलेंगे आज तो चलेंगे ही चलेंगे, तो आज चलिएगा।
जी बिल्कुल। और एक खिलाड़ी जो चला था जब वो वापस आया था खेलने के लिए सीएसके के लिए, लेकिन उसके बाद जो है बल्ला थोड़ा सा ठंडा रह गया, वो है सुरेश रैना। जी हाँ, second most highest run getter हैं अगर मैं बात करूं आईपीएल हिस्ट्री में। आ, अभी तक सीजन में आ, पहले बहुत अच्छी अर्धशतकीय पारी खेली थी, लेकिन उसके बाद जो है बल्ला थोड़ा शांत रहा है। आ, दो मुकाबले सिक्सटी टू रन और अगर स्ट्राइक रेट की उनकी मैं बात करूं तो 137.77 का स्ट्राइक रेट है आईपीएल 2021 में। अगर बात करें ओवरऑल आईपीएल करियर की तो 195 मैचेस इन्होंने खेले हैं और चार हजार पांच हजार चार सौ तीस रन इनके पास हैं। स्ट्राइक रेट 137.15 का इनका strike rate, highest score 100 not out. तो ये एक ऐसा बल्लेबाज है जो बहुत खतरनाक बल्लेबाज है और बना सिर्फ इसी फॉर्मेट के लिए है।
और इस सीजन में जो पिछला ब्रेक लेके आए तो आपने आते ही आगाज तो किया, लेकिन उसके बाद कुछ गलतियां आपसे हुई, उसका आपको आपको पता है, एहसास है कि कहाँ गलती होगी। लेकिन गेंदबाज क्या है कि आपको पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं, आपके छोटे बम्पर से, छोटी गेंद से आपको आउट करने का वो जो पुराना उनका तरीका है, तो यहाँ पर भी पिछले मैच में आपने उसी बॉल में पुल करके आपने आपको आउट करवा दिया। लेकिन आने वाले मैच में मुझे पता है कि आप इतनी क्रिकेट खेल चुके हैं कि आपको मौका ही नहीं देंगे आप अगले मैच में कि यहाँ छोटा डालोगे तो मैं ग्राउंड के या तो बाहर फेंकूंगा या फिर मैं आपसे सिंगल लेके अपना यहाँ पे वो वाला गलती तो नहीं करूँगा जो मैंने पिछले मैच में करी है।
चलिए अब यहां पर बात कर लेते हैं कुछ गेंदबाजों की। तो पिछले मुकाबले में आ, बहुत अच्छी गेंदबाजी करी थी इस गेंदबाज ने, हालांकि पांच विकेट लेने में नाकामयाब, लेकिन हाँ बहुत ही अच्छी गेंदबाजी और जिसका नतीजा था कि चेन्नई सुपर किंग्स वो मुकाबला जीत पाई। बात करते हैं दीपक चाहर की। आईपीएल स्टैट्स, दो मुकाबले चार विकेट, इकोनॉमी इनका छह दशमलव एक शून्य का। अगर ओवरऑल आईपीएल करियर की मैं इनकी बात करूं तो क्या ही करियर है, पचास मुकाबले हैं इनके, 49 विकेट इन्होंने चटकाई है और सात दशमलव पांच पांच का इनका इकोनॉमी रेट रहा है ओवरऑल आईपीएल करियर में। तो ये भी एक ऐसे गेंदबाज है जिनके ऊपर आज के इस मुकाबले में नजर रहने वाली है सभी बल्लेबाजों की।
और इसलिए क्योंकि इस बार चार दशमलव कुछ का इनका इकॉनमी है तो आपके ऊपर नज़र रहती रहती है और आपके कप्तान आपको हमेशा कहीं ना कहीं क्रूशियल टाइम पे आके बॉल देते ही देते हैं, तो वहाँ पे आप अपना काम करके दिखा रहे हैं। तो यहाँ पर दीपक चाहर एक बहुत बड़ा नाम बन गया है इस समय चेन्नई के बॉलिंग अटैक की अगर हम बात करें, और ओवरऑल जितने भी अच्छे गेंदबाज हैं उसमें इन्होंने अपनी उस सूची में, उस लिस्ट में अपना नाम बना लिया।
बिल्कुल
तो ये स्टैंडर्ड जो है आपका परफॉर्मेंस का, इकॉनमी देखिए इतनी कमाल की, तो आईपीएल 2021 में इकॉनमी चार का, और यहाँ पर इस स्टैंडर्ड को आप मेंटेन रखिए, यही एक टीम की आपसे उम्मीद रहती है, यही एक क्रिकेट लवर की आपसे उम्मीद रहती है।
जी। जी बिल्कुल, और यहाँ पर एक और गेंदबाज जिसको हम मेंशन करना चाहते हैं, वैसे तो इनके नाम के आगे खुद ही सर लगा हुआ है, तो इनको किसी और इकोनॉमिम की यहाँ पर जो है किसी और उपाधि देने की यहाँ पर हमारे को जरूरत नहीं है, लेकिन हाँ चलिए नाम हमका ले देते हैं। सर मैंने वैसे बोल दिया, सर जडेजा, रविंद्र जडेजा है इनका नाम। अगर बात करें इस आईपीएल मुकाबले जो अभी चल रहा है 2021 में, दो मैचेस उन्होंने खेले हैं, विकेट अनफॉर्चुनेटली सर जडेजा को नहीं मिले हैं, लेकिन हाँ इकोनॉमी पांच दशमलव आठ तीन का इनका इकोनॉमी रेट रहा है और ओवर जो है वो चुटकी बजाते खत्म कर जाते हैं, आपको पता भी नहीं चलेगा कि उनके ओवर जो है आगे खत्म भी हो गए। और अगर ओवर ओवरऑल आईपीएल की बात करें इनके करियर की, तो 186 मैचेस इन्होंने खेले, 114 विकेट इन्होंने चटकाई है। और अगर बात करें इनके स्ट्राइक रेट, माफ कीजिएगा इकोनॉमी रेट की, तो 7.65 के अराउंड इनका जो है वहां पर रहता है इकोनॉमी रेट।
और मोस्ट इंप्रेसिव प्लेयर्स की अगर आप सूची निकालेंगे ना तो इनका नाम उसमें आएगा ही आएगा।
बिल्कुल।
आप बैटिंग करवा लीजिए, गेंदबाजी करवा लीजिए, आप फील्डिंग में आपको इनको कहीं भी खड़ा कर दीजिए, डीप पे खड़ा कर दीजिए, कवर पे, शॉर्ट पे, थर्टी यार्ड में खड़ा कर दीजिए। वहाँ पे उड़ के इन्होंने क्रिस गेल का कैच पकड़ा, वहाँ पे इन्होंने के एल राहुल को रन आउट किया। तो कई दर्द इन्होंने दिए हैं फील्डिंग से भी, <laughs> कई दर्द इन्होंने बैटिंग से भी दिए हैं और कई इन्होंने चौंकाने वाली गेंदें डाली हैं, जहाँ इसलिए इनका इकॉनमी रेट हमेशा बढ़िया रहा है और Playing 11 में ज़्यादातर Playing 11 में आप इनको देखते ही हैं।
जी बिल्कुल, तो डेफिनेटली ये थे, अगर मैं बात करूं कुछ ऐसे खिलाड़ी जिनके ऊपर आपकी नजर रहनी चाहिए। और बता दें कि आने वाले जो आईपीएल में हम आपके साथ जुड़ते रहेंगे। और अगर आपने अभी तक sports Flashes के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस यूट्यूब चैनल को, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ Facebook पर हमारे जो पेज है उसको लाइक करें। और बता दें कि अगर आपने अभी तक फेस यूट्यूब पर हमारे चैनल को नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन नहीं दबाया तो बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। बता दें कि आज शाम को 6 बजे हम आपके साथ जुड़ेंगे लाइव Sports Flashes के Facebook पर। इसके साथ साथ आप हमारे को यूट्यूब पर भी देख सकते हैं और Z5 और गाना पर भी आप हमारे को लाइव देख और सुन भी सकते हैं। और हमारे साथ जो एक्सपर्ट्स होंगे उनके बारे में आपको अंकुश बताएंगे।
जी एग्जैक्टली, हमारे साथ एक्स क्रिकेटर साबा करीम, हमारे साथ एक्स क्रिकेटर रितेंद्र सिंह सोढी, विराट कोहली के कोच साहब राजकुमार शर्मा सर, हमारे साथ मनोज जोशी जी आते हैं पैनल में, हमारे साथ जुड़ते हैं राजीव मिश्रा जी। तो ये सारे के सारे यहाँ पर आप ही के लिए आते हैं इस लाइव एक्शन को और बड़ा बनाने के लिए। तो आपको कुछ अगर कमेंट्स भी भेजने हैं, कुछ पूछना है, कुछ टिप्पणी देनी है, विशेष आपके कुछ कमेंट्स होंगे, टिप्पणी रूपी कमेंट्स, तो आप भेज सकते हैं Facebook पे, यूट्यूब पे।
जी बिल्कुल, तो चलिए हम आपसे मिलते हैं अब शाम को 6 बजे जब मैच नंबर 12 खेला जाएगा मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में Chennai vs Rajasthan के बीच। तब तक मुझे और अंकुश को दीजिए इजाजत। Thanks for watching.
Thank you.